हेलो प्यारे बच्चों, बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास सेकंड के सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ के वीक नंबर 18 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है visit to the bus stop. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों आप ये चित्र देख रहे हैं, किसका चित्र है? ये है बच्चों बस स्टॉप की पिक्चर। यहाँ पर बच्चों क्वेश्चन है, look at the picture given above. ऊपर दी गई पिक्चर को देखिए। It is a scene at the bus stop. यह बस स्टॉप का दृश्य है। ऑब्जर्व द पिक्चर, पिक्चर को अब ध्यान से देखिए and answer the following questions, और क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। क्वेश्चन है what are the people waiting for, लोग किसका इंतजार कर रहे हैं? तो बच्चों किसके लिए कर रहे हैं लोग? बस का। तो यहाँ लिखेंगे बस। नेक्स्ट है who is standing first in the queue, line में सबसे पहले कौन खड़ा है? तो बच्चों आप देख सकते हैं लाइन में सबसे पहले इस चाइल्ड की मदर खड़ी है, इट मीन्स वोमेन खड़ी है, तो यहाँ लिखेंगे चाइल्ड्स मदर या फिर वोमेन। नेक्स्ट है how many people are standing in the queue, line में कितने लोग खड़े हैं? तो बच्चों यहाँ देखेंगे कितने लोग खड़े हैं, 1 2 3 4 5 6, दो बच्चे यहाँ पर बैठे हैं, तो कितने लोग खड़े हैं? 6। तो यहाँ क्या लिखेंगे? 6। नेक्स्ट है इमेजिन एंड राइट, कल्पना करो और लिखो where would that little boy be going, कि वह जो छोटा लड़का है कहाँ जा रहा होगा? तो बच्चों आंसर है स्कूल। क्यों जा रहा होगा बच्चों? क्योंकि उसके बैग पर बच्चों यहाँ बैग है। अब नेक्स्ट है what is the colour of the bus, bus का रंग कैसा है? तो बच्चों आंसर है लाइट ब्लू और ग्रीन। यहाँ आप देख सकते हैं बस का कलर लाइट ब्लू और ग्रीन। नेक्स्ट है what do we call the man driving the bus, हम जो कि बस को ड्राइविंग कर रहा है उस मैन को क्या कहते हैं? तो बच्चों से हम क्या कहते हैं? Bus driver. नेक्स्ट है how many people are on foot over bridge, over bridge पर कितने लोग हैं? तो बच्चों आंसर है 4। आप चित्र में देख सकते हैं कि जो बच्चे ओवर ब्रिज है इस पर कितने लोग हैं, 1 2 3 4, तो 4 लोग हैं। अब है बच्चों life skill, keeping wardrobe clean, अलमारी को साफ रखना। We should fold our clothes neatly, हमें अपने कपड़ों की अच्छे से तह लगानी चाहिए। And place the things properly at their place, और चीज़ों को उनके सही स्थान पर रखना चाहिए। अब एक्टिविटी है fold the similar clothes together, अब ऐसे ही क्लॉथ्स को फोल्ड करें and place one over the other in your almirah, और अपनी अलमारी में एक के ऊपर एक रखें। Also keep the toys properly at their place, और जो खिलौने हैं उन्हें भी अच्छे से उनके स्थान पर रखें। देन और तब click the picture of your organised and cleaned wardrobe, और उसके बाद आपकी जो व्यवस्थित अलमारी है उसकी पिक्चर क्लिक करें। And share it in your class WhatsApp group, और इसे अपने क्लास के व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर करें। तो बच्चों इसका आंसर है first of all take out all the items of the wardrobe like clothes, shoes, toys, other items etcetera. सबसे पहले अपनी वार्डरोब अलमारी के सारे आइटम जैसे कि कपड़े, जूते, खिलौने और अन्य सामान जो है उन्हें बाहर निकाल लें। After taking out all the items, अब सभी सामान को निकालने के बाद टेकिंग अ क्लीनिंग क्लॉथ, एक सफाई का कपड़ा लें। And clean every corner of the wardrobe, और अलमारी के प्रत्येक कोने को साफ करें विद इट, इससे। And clean the entire wardrobe, और पूरी अलमारी को साफ करें। आफ्टर क्लीनिंग द वार्डरोब, अब अलमारी को साफ करने के बाद fold the clothes according to the colour और season and keep it in it. कपड़ों को रंगों के या फिर मौसम के अकॉर्डिंग उसकी तह लगाएं और इसमें रखें। Hang the clothes which are kept on the hanger, जो कपड़े हैंगर पर लगाए जाते हैं उन्हें हैंगर पर लगाएं। Keep your toys in the right place in the wardrobe, अलमारी में खिलौनों को उनके सही स्थान पर रखें। Clean the left over items, अब जो भी सामान बचा है put them back in the wardrobe, उसे अलमारी में रखें। इन दिस वे, और इस प्रकार we can clean our wardrobe, हम अपनी अलमारी को साफ कर सकते हैं। संस्कारशाला, success does not come to you, you have got to go to it. सफलता आपके पास नहीं आती, आपको इसके पास जाना होता है। फूड एंड ड्रिंक में आज आप लेंगे eat any one fruit in the first meal of your day. सुबह उठते ही आप सबसे पहले कोई भी एक फल खाएंगे। एक्टिविटी में make and eat fruit chaat at home with the help of elders in your family. अपने परिवार के बड़ों की हेल्प से घर पर ही फलों की चाट बनाकर खाएंगे। स्पोर्ट्स खेल में play chess with your family, अपनी फैमिली के लोगों के साथ शतरंज का खेल खेलेंगे। अब है बच्चों daily routine. Include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents, अपने पेरेंट्स को अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day, दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। And eat a balance diet, और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को बार बार धोएं। Complete your homework on time, समय पर अपना गृह कार्य पूरा करें। Students, if you like this video please like and share, and if you are new on this channel please subscribe the channel. Thank you.